let's start position vector okay position vector का मतलब हम लोग अभी समझेंगे okay position vector जैसे अगर मैं यहां पर खारा हूं ठीक है और मैंने यह suppose यह marker को लिया अगर मैं इस position से where I am standing ठीक है यह मैं इस position को लेके चलना हूं यहां पर मैं खारा हूं और यह marker यहां पर है okay this is the position of marker suppose this is the position of marker अब यह जो distance है marker से लेकर के जो जहां पर मैं खारा हूं मतलब मेरे और marker के बीच का distance यह distance है okay अब suppose यह marker यहां से move करके यहां चला जाता है ठीक है यह marker marker पहले यहां था यहां से move करके यहां चला जाता है तो अगर इस की बात कर रहे हैं तो यहां से यहां तक जो यहां पर जब था जब इनिशियर position में था marker okay तो यहां से मेरे पास से मतलब मुझ से इस marker की कुछ distance होगी suppose यह distance को मैंने r1 मान लिया okay और यह अपने position को change कर रहा है कौन marker और with reference to me मतलब मेरे reference के साथ इसका distance भी change हो जाएगा okay और यह distance जो है वो क्या है r2 suppose मान लिया तो यह जो distance से यह position factor कहलाएगा इस position के लिए ठीक है with respect to me further अगर यहां पर देखे initial position में था तो यह जो distance है this r1 distance is position with factor with respect to me at this position मतलब initial position की बात मैं कर रहा हूं जांबर marker पहले था अब marker यहां चला गया मतलब position vector r2 हो गई मतलब there is change in position vector okay अब अगर हम लोग इसको चाहें तो हम लोग यह कह सकते हैं कि position vector की जब भी बात करेंगे तो यह reference point से हम लोग इसको measure करेंगे ठीक है और अगर अगर हम लोग इसको Cartesian coordinate system में देखे हैं तो यह reference point हमारा origin हो जाएगा जैसे अगर यह हमारा x-axis है और y-axis और यह हमारा z-axis यह x यह y और suppose यह z-axis होगा तो तो z-axis को normally हम लोग इस तरीके से भी represent करते हैं बिकोज हम लोग two-dimensional मतलब इस plane पर नहीं दिखा सकते हैं ठीक है तो अगर यह invert जा रहा है मतलब negative z-axis है तो हम लोग cross से दिखा लेते हैं और अगर positive z-axis है तो हम लोग इसको dot से दिखा लेते हैं ठीक है तो चलिए मैं पहले दो एक्सिस हो consider कर लेता हूँ यह मेरा x-axis और यह y-axis और यह origin जहां पर मैं खड़ा था ठीक है यह origin जहां पर मैं खड़ा था तो इस origin से suppose कोई भी vector अगर यह इस vector का position रहा होगा initial position अगर मैं कह रहा हूँ तो किसी भी object का तो यह initial position इस object का इसको हम लोग कहेंगे position vector और यह हमारा हो गया suppose हमने इसको r1 मान लिया और vector की direction क्या होगी यह हो जाएगी इसकी direction because this is ठीक है from the origin ठीक है अब अगर यह यहां चलाया है ठीक है यह move कर गया और इसको हम लोग यह कह सकते हैं displace कर गया ठीक है अपने position को वो change कर दिया अगर यह अपने position को change कर रहा है तो obviously position vector भी change होगा और यह position vector हम लोग जब origin से measure कर रहा है तो इसको अगर हम लोग उने r2 माल लिया तो this is the position vector for the second position of the object है ना यह हम लोग कह सकते हैं final position of the object और इसको अगर हमने कहा यह this is the position vector for the initial position of the object तो हम लोग यह समझ गया यहां से कि क्या है हमारा position vector तो position vector को हमेशा हम लोग origin से consider करेंगे क्योंकि यह हमेशा reference term में होगा तो इसको हम लोग कह सकते हैं position vector position vector ठीक है अब अगर आप देखें तो यह vector मतलब vector जो हमारा जो object था उसने अपने position को change किया कहां से कहां तक मान लिया initially यह position इसका a था और यह चल के चला गया b position पे है ना जैसे हम नहीं देखा marker यहां रखा था यहां से यहां चला गया तो a से b पे चला गया थे जो direction है a से b पे जाने वालाcession इसको हम लोग कहेंगे यहां से यहां तक क्या हूआ यह displace कर गया człittle done object a to be a to be displaced कर गया in this distraction राइट तो यह displacement हुआ इसको हम लोग कहेंगे displacement vector क्या कहेंगे displacement vector ओके मेरे ख्याल से यह क्लियर हुआ होगा अब अगर हमें डिस्प्लिस्मेंट वेक्टर फाइंड करना होगा तो हम लोग कैसे फाइंड कर सकते हैं तो डिस्प्लिस्मेंट फेक्टर को फाइंड करने के लिए हम लोग क्या करना होगा final position vector minus initial position vector. मतलब final position से initial position को minus करेंगे, मैं displacement मिल जाएगा. तो अगर हम लोग final position की बात करें, तो ये जो होगा, वो हमारा R2 हो जाएगा, और initial position क्या होगा? R1 हो जाएगा. ओके? ठीके? तो हम लोग इसको कह सकते हैं, जो displacement vector हो जाएगा, मतलब अगर हम लोग displacement vector, अगर हम लोग A B दिखा रहे हैं, तो A B would be R2 minus R1. ठीक है? इसको हम लोग vector addition से भी देख सकते हैं, ओके? vector addition से भी देख सकते हैं, जो कि मैं भी deal करूँगा आगे, तो मैं सिर्फ अभी यहाँ पर position vector बता रहा हूँ, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, अगर vector addition करते हैं, ट्रेंगल law of math rule से, तो यह आपका R1 plus AB, तो resultant जो आपका हो जाता है R2, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं, R1 plus AB is equal to R2, और अगर हम लोगो AB निकाल ला होगा, तो हम लोग लिख सकते हैं, AB is equal to R2 minus R1, ओके, तो AB क्या है हमारा यहाँ पर, AB is nothing but a displacement vector, ठीक है, अब अगर हम लोग चाहें, तो इसको Cartesian coordinate system में लिख सकते हैं, ठीक है, अगर चुकि यह object को हमने दिखाया, कि इसकी motion जो है, एक ही plane में हो रहा है, तो हम लोग XY consider किये, अगर यह object somewhat यहाँ पर चल रहा होता, यहाँ से चला होता और यहाँ पर चलाया होता, ओके, अगर यह object यहाँ से यहाँ चलाया होता, तो obviously it means कि यह three dimension में, three dimension होगा इसका motion, मतलब XY और Z, three coordinate को हम लोग consider करना पड़ेगा, अगर हम लोग यह देखें कि plane में अगर consider कर रहा है, तो obviously इसको हम लोग unit vector में भी displacement vector को represent कर सकते हैं, ठीक है, तो वो कैसे करेंगे, चलिए, सुरू करते हैं, सबसे पहले अगर हम लोग इस point को देखें, अगर हम लोग इस point को अगर हम लोग देखते हैं, तो यह displacement इसका X axis पर अगर हो रहा है, तो मैं इसको X1 माल लो, right, कोई दिक्कत नहीं, obviously, और इसको अगर हम लोग चुकि यह X क्या है, this is the magnitude, मतलब कितना है, X direction में वो चला, इसका magnitude क्या है, यह आपका है X1, ठीक है, यह X, X1, because हम लोग दो position ले रहे हैं, अब इसका, obviously, हम लोग vector में देख रहे हैं, तो vector में हम लोग को vector चाहिए, और unit vector में हम लोग vector को convert करके, unit vector में हम लोग इसको represent कर सकते हैं, और आपको पता है, कि X direction में जो unit vector होगा, वो हम लोग क्या लेते हैं, I, I cap, मतलब, यह हमारा direction भी हो गया, कोई दिखकर, नहीं है, अब अगर हम लोग इसको यहाँ पर ले लें, तो क्या यह Y direction को indicate कर रहा है, obviously, यह Y direction में इतना चला हो, this is the position, with respect to, or isn't, तो Y direction में अगर हम लोग देखें, तो हम लोग इसको Y1 लिख सकते हैं, और यह जो हम लोग चाहें, तो इसको Y direction में क्या लिखते हैं, J cap लिखते हैं, unit vector जो हम लोग इसको लिए use करते हैं, J cap लिखते हैं, similarly, अगर हम लोग इस position को देखें, ये जो position है, अगर हम लोग इसकी दूरी, अगर हम लोग x2 कर लें, तो लिख सकते हैं x2 eye cap right? और इसकी दूरी अगर हम लोग देखें तो क्या लिख सकते हैं? ये लिख सकते है y2, मतलब इस position के बात हो रही है, इसको हम लो लिख सकते हैं y2 j cap, right? तो यह position है y2 j cap की और यह जो position थी यह किसकी थी y1 j cap की ठीक है अब अगर हम लोगो इसका displacement vector निकालना है using this coordinate system तो हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग कह सकते हैं a b is equal to r2 minus r1 ठीक है मतलब यह a b जो हम लोगो निकाला है इसके position को minus करेंगे ठीक है तो अगर हम लोग इसको लिखना चाहें कि a b is equal to r2 minus r1 right r2 minus r1 ठीक है तो r2 अब क्या लिख हो गया r2 हम लोग लिखेंगी यह जो है इसको हम लोग लिख सकते हैं r2 या r1 r2 का position क्या है है x और y position हम लोग लिख सकते हैं r2 का x y position क्या लिख सकते हैं x2 i cap okay x2 i cap और क्या यह इधर plus इधर क्या है आपका y2 j cap यह ठीक है यह आपका actual position है and that is minus minus हम लोग ले रहे है r1 r1 की position क्या हो रही है यह हो रहा है एक्षवण i cap plus y2 sorry y1 j cap right यह y1 j cap okay मतलब इसको अगर हम लोग यह पोजिशन के बारह में लिख दें तो हम लिख सकते हैं x1 y1 लिख सकते हैं इसको और अगर इसकी बात करें इस x2 to the whole ही हो जाएगा तो यह हो जाएगा x2 minus x1 i cap okay उसके बाद हम लोग लिख पाएंगे यहाँ पर minus है तो minus का sign लेंगे और हम लोग लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं y2 minus y1 और यह हो जाएगा j cap okay similarly अगर हम लोग को z component में अगर हमारे पास three dimension में हैं तो हम लोग लिख सकते हैं z2 minus z1 यह 3 minus z1 जो भी हमें point मिलेगा उसको हम लोग z component में कर सकते हैं और अगर मालिया यह position हमारा कुछ यहाँ पर था three dimensional में तो हम लोग इसको सीधा सीधी इसको operate कर लेंगे z के term right तो यह आपको समझ में आया होगा कि position vector क्या है displacement vector क्या है how we are able to calculate the displacement vector और दूसरा अगला point यह भी समझ में आया होगा कि हम लोग unit vector से कैसे इसको unit vector में coordinate Cartesian system में इसको कैसे represent करते हैं ठीक है अब आगे कुछ point और देख लें एक तो start करते हैं हम लोग addition of vectors right addition of vectors मतलब अगर दो वेक्टर से तो उसको हम लोग add कैसे कर पाएंगे ठीक है तो there is several methods several methods for the addition of vector okay